सो गाइस तो मैं हूँ वीरांश कालाड़िया और आप सबका एक और बार स्वागत है मेरे चैनल में। तो आज की ये वीडियो में हम सब बात करेंगे jota की एबिलिटीज़ के बारे में। तो आपके पास तो jota होगा ही शायद से तो मेरे पास अभी jota मैंने एक्विप किया ही था। और गाइस मैं आपको एक बात भी बताना चाहूँगा कि मैं ये वीडियो के आखिर में मैं आपको एक बहुत ही कॉमेडी ग्लिच दिखाऊँगा तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। आज का ये, ये वीडियो बहुत ही स्मॉल होने वाला है इसलिए इसमें मैं ग्लिच दिखा रहा हूँ। तो चलिए बिना देर किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
रुको जरा, सबर करो।
सो गाइस हम ये कैरेक्टर के सेशन में आ गए। मतलब ये कैरेक्टर का जो ऑप्शन होता है उसको मैंने खोल दिया है। और ये रहा आपको jota देख ही रहा होगा। और ये उसकी फ़र्स्ट एबिलिटी है कि एस एम जी एम ओ या फिर शॉटगन से किल करते हैं हम अगर तो आपको कैरेक्टर में 25 एच पी फाइव सेकेंड के अंदर अंदर मिल जाएगी आपको। और सेकंड में भी ऐसा ही सेम है, पर उसमें थोड़ी ज़्यादा एच पी है 28 और थर्ड में भी वैसा ही है 31 और फोर्थ में भी बिल्कुल वैसा ही होगा तो देख लेते हैं। ये उसमें 34 है और बाद में आपको जब लेवल फाइव का हो जाएगा तो आपको अनलिमिटेड सुमन एयरड्रॉप मिलेंगे आपको तो उसका प्ले कार्ड मिल जाएगा, वो भी अनलिमिटेड तक। और और बाद में फिर जब आपका कैरेक्टर लेवल सिक्स का हो जाएगा तब आपको थर्टी सेवन एच पी मिलेगी पाँच सेकंड में। और बाद में जब लेवल सेवन का हो जाएगा तब आपको एक बैनर मिलेगा, उसका नाम है एक्सट्रीम मूवमेंट। तो हम एक बार देख लेते हैं सारा, तो आपने सुना ही होगा, प्लीज़ एंड तक पूरा देखना। और बाद में एट्थ में भी वैसा ही है, रिस्टोर फोर्टी एच पी, ये हमारा लास्ट वाला है। सो गाइस बाद में अब हम बात कर लेते हैं इसके स्किल स्लॉट्स की। तो पहले से ही मैंने तो चारों स्किल स्लॉट खोल रखे हैं। वैसे तो पहला तो खुला हुआ ही होता है, वो तो अपने कैरेक्टर का ही होता है। सो गाइस आप देख सकते हो मैंने तो पहला स्किल स्लॉट खोल रखा है, तो वो मैंने गैंगस्टर स्पिरिट का खोला है। तो आप चाहो तो कोई भी रख सकते हो, मैंने ये गैंगस्टर स्पिरिट रखा है। तो ये ये एंटोनियो की एबिलिटी है। और बाद में आप देख सकते हो कि मैंने लेवल फोर की डैश की एबिलिटी रखी है। और मैं आपको दिखाऊंगा, मैं भूल गया हूँ नाम, ये कौन सा कैरेक्टर, अरे यार कहाँ गया वो? हाँ, तो ये कैली की एबिलिटी है, वो बहुत ही स्पीड में रन करती है, आपको पता ही है, और वो फोर्थ लेवल की है। और बाद में मैंने लास्ट एबिलिटी रखी है मोको की। आपको मोको भी बहुत काम आएगी अगर आप फाइटर हो, रशर हो, क्योंकि जब आप फाइट करते हो तो बंदे आपसे दूर भाग जाते हैं, और जब आप उसको एक गोली मारोगे तो जब आपकी मोको फुल लेवल की होगी तो वो आपको पाँच सेकंड तक उसकी पोजीशन दिखाएगी, उसके ऊपर एक मार्क लगाएगी। सो इससे आपका बहुत ही बेनिफिट होगा, आप उसको भागने नहीं दोगे और उसको आप जल्द से जल्द मार डालोगे। तो गाइस अब हम बढ़ते हैं हमारी ग्लिच की तरफ। सो गाइस ये ग्लिच भी बहुत ही फनी है गाइस। सो गाइस आप ये स्क्रीन पर देख सकते हो कि मेरा कैरेक्टर, मेरा पिंक भी नॉर्मल है, फिर भी मेरी E P nine nine plus है और मेरी H P zero slash zero है गाइस। क्या भाई यार, बहुत ही कॉमेडी। और जब मैं ये खेल रहा था ना, मैंने तभी स्क्रीनशॉट ले लिया। और तब क्या हुआ था कि मैं जब खेल रहा था तब है ना, मेरे दोस्त के साथ मैं था और मेरा नेट गया, मतलब अचानक से चला ही गया। तो मेरे दोस्त ने क्लैश स्क्वाड लगाया था, तो मेरा जब पिंग नॉर्मल हुआ, नेट आ गया, तब मैं क्लैश स्क्वाड एक मैच खेला, ठीक से खेला। और बाद में जब मैं फिर से दूसरी मैच खेलने गया तब तो मैं अचानक से गेम में आ गया, वो भी बरमूडा की गेम में। तो जब मैं गेम में आया तो मेरा ऐसा ही था, मैं जब लैंड हुआ तो तब मेरा एचपी और ईपी ऐसा ही था, और मैं पहले से ही लैंड हो चुका था। मैं एरोप्लेन या फिर कुछ मुझे दिखा ही नहीं, मैं अचानक से लैंड ही हो गया। वो भी मैं कॉन्फिमेंट पे लैंड हुआ और डायरेक्ट मैं सब लूट रहा था, तो मैंने देखा कि मेरी ज़ीरो एचपी है और नाइन नाइन ईपी है। सो गाइस तब तो मैं हंस हंस के उल्टा ही गिर गया था, इतना कॉमेडी बग था। और मेरा पिंग भी नॉर्मल था, मेरे फ्रेंड्स भी दौड़ भाग रहे थे और मेरा कुछ नहीं था, मैं लूट भी कर रहा था बहुत आसानी से। और गाइस मैंने बाद में तभी सोच लिया कि मैं ये यूट्यूब पे अपलोड करूँगा। सो आज आपको मैं ये दिखा रहा हूँ। और गाइस जो भी ये देख रहे हैं तो प्लीज़ ऐसे ही चले मत जाना, प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सो गाइस मिलेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।